आज हम बात करने वाले हैं कुछ लोगों से, समझेंगे आखिर क्या है इनकी राजनीतिक राय और ये किधर जाना चाह रहे हैं। आपका नाम क्या है?
सुखबीर राजपूत।
सुखबीर जी, आपके राजनीतिक मुद्दे क्या हैं और किन पर आप वोट देने वाले हैं?
वोट तो हम BJP पार्टी को ही देंगे और राजनीतिक मुद्दे वो तो मान लो ठीक है, BJP पार्टी को इसलिए सपोर्ट कर रहे हैं, वोट कर रहे हैं क्योंकि कार्य उन्होंने अच्छा किया है।
BJP में तो भगदड़ मची हुई है, स्वामी प्रसाद मौर्य भाग गए, कितना बवंडर।
वो तो भाग गए, वो वो तो भाग गए, वो तो उनकी वो है और पाँच साल तक उन्होंने अभी तक BJP का ही खाया, अब उनके बेटे को टिकट नहीं दिया तो उन्होंने वो ये सोचते हैं कि पार्टी हमारे ही दम पे चलती है, तो ऐसा नहीं है, उनके बेटे नहीं हैं, वो ठीक है, बेटे को नहीं मिलना मिला टिकट, पार्टी और भी तो पार्टी में हैं लोग, उन्हें भी देखेगी एक बार।
वो कह रहे हैं हम BJP को नेस्त नाबूद कर देंगे।
उनके कहने से करने से कुछ नहीं होता है, जनता है उनके एक एक उससे कुछ नहीं होगा। वो तो अभी बीएसपी में पहले थे, उससे भाग के आए भाजपा में आए, अभी भाजपा में पाँच साल उन्होंने खीर खाई, इसके बाद में वो अब सपा में चले गए।
तो क्या लगता है कि वो अब सपा में खीर खाएंगे, सपा की सरकार बनेगी?
सपा में सपा की सरकार तो नहीं बनेगी, उन्हें लग रहा है ना कि उनके जाने से BJP की सरकार नहीं बनेगी, ऐसा नहीं है। जनता सब देख रही है कि पाँच साल अभी तुम भाज बसपा से भाग के आए भाजपा में, अभी भाजपा में अगर तुम्हारी बात नहीं सुनी, बात क्या नहीं सुनी, पाँच साल अभी उनकी बेटी है जो वो सांसद है, उसको भी लेके जाते, वो तो नहीं गई ना। अभी उन वो अपनी मर्जी से कर रहे हैं, उनके करने से कुछ नहीं होगा। BJP की सरकार फिर दोबारा बनेगी।
आपका क्या कहना है?
मेरा कहना तो यही है कि BJP सरकार बढ़िया बढ़िया काम किया उसने, हमेशा जो है बाबा जी ही आएंगे।
तो इन लोगों के जाने से कोई अंतर नहीं पड़ेगा?
इनके जाने ये तो दल बदलू है, कभी इस पार्टी में कभी उस पार्टी में भागना, ये अप, अपना अपना पेट देखने वाले हैं नेता। तो इन ऐसे नेताओं को तो जो है दरकिनार कर, कर देना चाहिए, रखना नहीं चाहिए पार्टी में, ऐसे लोगों को पार्टी में मिलाना नहीं चाहिए, इनको तो जो है बिल्कुल नीचा दिखा देना चाहिए। नहीं मैं शरण शरण दें, ये दल बदलू नेता है। मौर्य अभी तक जो है पिछड़ों की बात कर रहे थे, अभी पाँच साल तक जब तक इन्होंने लूटा पूटा तब तक बात क्यों नहीं पिछड़ों की गई। आज जब चुनाव का एंड टाइम आ गया, टिकट नहीं इनके बच्चे को मिला, तब इन्होंने जो है इसमें भाजपा में ये है कमियां, ये कमियां थोड़ी भाजपा, भाजपा सभी को देखती है, परिवारवाद नहीं है इसके अंदर।
नहीं तो वो तो खत्म कर रहे हैं ना आपकी पार्टी को।
पार्टी हमारी को खत-, BJP को तो जो है कभी नहीं खत्म कर पाएंगे, खुद खत्म हो जाएंगे। पब्लिक BJP को देख रही, इनको थोड़ी देखेगी।
वो कह रहे हैं 135 सीटों पर मेरा प्रभाव है, मैं सब खत्म कर दूंगा, 40 सीटों पे लाऊंगा।
ये पाँच, ये पाँचे पे समेट जाएंगे, 135 की जगह पाँचे पर। जैसे कार है इनके कि दल बदल इसमें जाना उसमें जाना, ये राज-, राजनीति, राजनीति, राजनीति थोड़ी है, ये तो कूटनीति में चल रही है।
चुनाव का माहौल है। आज हमें मिले हैं एक समाजवादी नेता जो जिला पंचायत सदस्य रहे हैं, नाम है सुधीर यादव उर्फ कल्लू। आइए इनसे बात करते हैं और समझते हैं कि क्या है इनके राजनीतिक मुद्दे और कहाँ जा रही है इनकी पार्टी। चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
कौन से मुद्दे हैं किन के साथ आप चुनाव में जा रहे हैं और आपको क्या लगता है?
समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय श्री अखिलेश यादव जी सन 2012 से और 2017 तक इस प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे और उन्होंने बहुत सी लाभकारी योजनाएँ, चाहे हमारी बहनों के लिए कन्या विद्या, कन्या विद्यादान योजना हो, चाहे नौजवानों के लिए बेरोजगारी भत्ता हो, चाहे विधवा पेंशन हो, चाहे किसान बीमा हो, बहुत सारी लाभकारी योजनाएँ जो इस प्रदेश को देने का काम किया था। आज भी इस प्रदेश का आम जनमानस आदरणीय अखिलेश यादव जी की तरफ़ देख रहा है और जब से भाजपा की सरकार आई, किसान बर्बाद हो गया, नौजवान बेरोजगार हो गया और पूरे प्रदेश में, पूरे प्रदेश को लूटने का काम किया।
भाजपा ही तो कहते हैं समाजवादी सरकार आते ही गुंडे ही बढ़ जाती है, क्या कहना है आपका?
ये उनका अनर्गल आरोप है। समाजवादी पार्टी की सरकार जब जब भी आती है तो बिल्कुल लाइन आर्डर सही रहता है और सबके साथ सभी को लेकर समाजवादी पार्टी चलने वाली है, सबके काम आती है।
ये स्वामी प्रसाद मौर्य जी आपकी पार्टी में अभी आए हैं, इनके आने से कितना अंतर पड़ेगा, क्या महसूस करते हैं आप?
आदरणीय स्वामी प्रसाद मौर्य जी बहुत बड़े नेता हैं, नेता विरोधी दल नेता विरोधी दल रहे, प्रदेश अध्यक्ष बसपा में रहे और भाजपा में भी वो कैबिनेट मंत्री रहे। उनके आने से निश्चित है मौर्य समाज और सैनी समाज बैकवर्ड जितना भी है, आदरणीय अखिलेश यादव जी को इस प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाना चाह रहा है और 10 मार्च को आम जनमानस इस प्रदेश का हर चाहे अन्य पिछड़ा वर्ग हो, आदरणीय अखिलेश यादव जी ने कहा है कि पचासी और पंद्रह, पचासी क्या हंड्रेड परसेंट आदरणीय अखिलेश यादव जी को मुख्यमंत्री बनाने के लिए जा रही है इस प्रदेश की जनता और 10 मार्च को आदरणीय अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री बनेंगे।